कोस्ट काट के मताविक पंदुब्बी के मलवे से घटना के पीछे कैटास्ट्रोफिक इंप्लोजन होने के संकेत मिले हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि आखरिये हो कैसे सकता है। वैसे तो इसकी असल वजह जांच के बाद ही साफ हो सकती है। लेकिन एक आशंका पंदुब्बी के निर्माण में स्तेमाल सामग्रीयों को लेकर भी लगाई जा रही है। आम तोर पर पानी में गहराई पर चलने वाली पंदुब्बियों में दाबपात्र होता है, जो एकल धातू सामग्री से बना होता है। सामाने तोर पर कम गहराई यानि लगभग 300 मीटर से कम के लिए स्टील और जादा गहराई के लिए टाइटेनियम का इस्तेमाल किया जाता है टाइटेनियम या फिर मोटे स्टील वाला दावपात्र आम तोर पर गोलाकार होता है और ये 3800 मीटर गहराई तक दबाव जहिल सकता है टाइटेनिक का मलबा लगभग इसी गहराई पर पड़ा है बाट टाइटेन पंडुबी की करें तो रिपोर्ट्स में कहा गया है कि इसका दावपात्र टाइटेनियम और मिश्रित कार्बन फाइबर के मिल से बना था कहा जा रहा है कि ये इंजिनियरिंग के नजरिये से कुछ हद तक असामान्य है क्योंकि पानी में गहराई तक जाने के संदर्ब में टाइटेनियम और कार्बन फाइबर काफी अलग अलग गुणों वाली सामिक ग्रिया है इस मामले पर छपे एक आर्टिकल में कहा गया है कि जहां टाइटेनियम लचीला होता है और वाय मंडुली दवाब में वापसी के बाद उसके अनुसार ढ़ल जाता है वहीं कार्बन फाइबर अपिक्षाकरिक कठोर होता है और इसमें ऐसा लचीलापन नहीं होता ऐसे में इन सामग्रियों में अंतर के चलते गडबड की आशंका भी जटाई जा रही है और माना जा रहा है कि पानी के नीचे दवाव के कारण विस्पोट हुआ होगा दरसल सटीक्ता से डिजैन कियेगे दापात्र सभी दिशाओं में पढ़ने वाले समग्र दवाव को जहिल सकते हैं ऐसी इस्तिती में उप्युक्त सामिक्री से निर्मित पंडुपी गहराई में जरूरत के अनुसार सिकुड और फैल सकती है माना जा रहा है कि टाइटन के साथ ऐसा नहीं हुआ होगा